Hello all and welcome to Recognition IAS. Past year question के डिस्कशन सीरीज़ में हम लोग देख रहे थे 2017 का पेपर और इसमें हम लोगों ने लास्ट क्लास में डिस्कस किया था Paper2 के बारे में। Paper2 में हम लोगों ने सेक्शन ए डिस्कस कर लिया था। आगे बढ़ते हैं, सेक्शन बी को ज़रा डिस्कस कर लेते हैं। इसके अलावा देखिए upppcs के भी कुछ लोग हैं जो इंटरेस्टेड हैं इस तरीके की सीरीज़ में and they want to discuss this UPPCS geography optional questions. तो देखेंगे उसके लिए भी we will start it, but, uh, अभी के लिए फ़िलहाल, uh, होल्ड पर है, उसको भी स्टार्ट करेंगे। We will see that's what we can do that. ठीक है, फटाफट चलो हम लोग स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले ये कुछ डिटेल्स हैं एडवांस geography कोर्स के लिए और geography optional टेस्ट सीरीज़ और gs मेंस टेस्ट सीरीज़ के लिए भी। uh, हिंदी मीडियम में भी अवेलेबल हो चुकी है टेस्ट सीरीज़, तो हिंदी मीडियम के भी जो स्टूडेंट्स हैं, एस्पिरेंट्स हैं, वो भी ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी देखिए आगे हम लोगों ने देखा हुआ है कि जो हमारी बाकी चीज़ें हैं, क्वेश्चंस, uh, सेक्शन ए के हम लोगों ने डिस्कस कर लिए थे, सो that is there. आगे बात करते हैं हम लोग, तो एक्सप्लेन जो फिफ्थ क्वेश्चन है, बेसिकली जो हमारा सेक्शन बी का जो क्वेश्चन है, this is section B और ये कंपलसरी क्वेश्चन में आता है। यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन है कि explain the role of hill transport subsidy scheme in reducing regional imbalance. Basically regional development and planning का ये क्वेश्चन है आरडीपी का। One second, yes, in areas identified by government of India. तो यहाँ पर जो main crux of the question है वो ये है, hill area, hill area development programme. ठीक है, this is development programme हो गया। Although the question is subsidy scheme है, बट अगेन आप हिल एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम से स्टार्ट कर सकते हैं, कीपिंग इन माइंड आरडीपी। ठीक है, और यहाँ पर जो आपका मेन फोकस होना चाहिए क्वेश्चन का, वो होना चाहिए ट्रांसपोर्ट को लेकर के, ट्रांसपोर्ट सब्सिडी। अब देखिए ट्रांसपोर्ट सब्सिडी स्कीम उस समय जो आई थी सो आई थी, वो तो अलग चीज़ है। अब वो क्वेश्चन वापस से रिपीट तो होने वाला नहीं है क्योंकि ये कंटेम्प्रेरी पेपर है, लेकिन आपके लिए जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है हिल एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम के बारे में। क्वेश्चन है यहाँ पर रोल के बारे में डिस्कस करने को, यानी कि आपको रोल कब डिस्कस कर पाएंगे, तो स्ट्रक्चर आप देख लेते हैं जरा क्या स्ट्रक्चर है। तो इंट्रोडक्शन में आप सिंपली बता देंगे कि हिल एरिया में क्या-क्या सिग्निफिकेंस है, या फिर कह लीजिए हिल एरिया की क्या-क्या ज़रूरतें होती हैं, क्या फिजियोग्राफी होती है, क्या टोपोग्राफी होती है। तो हिल एरिया के बारे में आपने बता दिया, ठीक है, तो डिटेल्स अबाउट it आपने बता देना है। आपने बेसिकली ये बताना है कि हिमालयन एरिया के अलावा भी हमारे पास और भी हिल एरियाज हैं, this is not the only area. ठीक है, तो हिमालयन के साथ साथ हमारे ऑल इंडिया में हर जगह पर हमारे पास हिल एरियाज आ जाते हैं। हिल एरिया की कुछ अपनी खुद की एक डिफ़िकल्टी होती है, और ये जो डिफ़िकल्टी होती है वो हर सेंस में होती है। किस सेंस में? एक तो सबसे पहले यहाँ की टोपोग्राफी काफ़ी टफ होती है, यहाँ की टोपोग्राफी बोलिए या फिजियोग्राफी बोलिए काफ़ी टफ होती है। इसके अलावा कोई भी इकोनॉमिक एक्टिविटी भी जो करना होता है उसके लिए भी काफ़ी, अ, मेहनत करनी पड़ जाती है, क्योंकि यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह कुछ खास होते नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चरल एब्सेंस होती है। इसके अलावा कम्युनिकेशन एब्सेंस भी होती है, ट्रांसपोर्ट एब्सेंस भी होती है। तो ये सब चीज़ें हो जाती हैं जिसके कारण से यहाँ की इकोनॉमिक एक्टिविटी न हो पाने के कारण से इलाका थोड़ा सा बैकवर्ड रह जाता है, तो बैकवर्ड इलाका हो जाएगा, ठीक है। अब आप क्या कर सकते हैं, एक फ्लो चार्ट यहाँ पर ड्रॉ कर सकते हैं और इस फ्लो चार्ट में बेसिकली आप क्या दिखाएंगे, आप यहाँ पर दिखाएंगे problems, problems of hill area, ठीक है। अब इसके बाद से आप बता देंगे हिल एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम के बारे में, हिल एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम, और इस हिल एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम में बेसिकली आप इसके रोल मॉडल के बारे में बता देंगे कि आखिर में ये क्या कर रही है। ऑल दो क्वेश्चन है यहाँ पर सब्सिडी का, तो ठीक है, यहाँ पर हिल एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम में आप फोकस रखिएगा ट्रांसपोर्ट को लेकर के, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ट्रांसपोर्ट को लेकर के I am not focusing right now because, uh, सीधी सी बात है, this question was at that time 2017 में पूछा गया क्वेश्चन था और उस समय ये स्कीम जो आई थी उस समय के लोग जानते थे, उस समय के लोग लिखे थे, तो आपको इतना ज़्यादा यहाँ पर ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। तो मेन चीज़ हो गया आपका ये बॉडी के अंतर्गत। आगे बात करता है कि ये रिड्यूस करेगा रीजनल इम्बैलेंस को लेकर के, तो आपने रोल मॉडल बता देना है। अब आपको बताना है कि कैसे ये हिल एरिया जो है वो बैकवर्ड क्यों है। तो बैकवर्ड होने के पीछे कारण हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस कर ही लिया है, रीजंस, ये फ्लो चार्ट हम लोगों ने बना दिया है। तो अब क्या है कि बैकवर्ड अब आपको पता चल गया है, तो अब आप यहाँ पर सोल्यूशन के फॉर्मेट में बात करेंगे, यानी कि अब hill area development programme actual में क्या है ये बताएंगे। तो इसकी आप कैरेक्टरिस्टिक्स या फिर इसकी प्रॉपर्टीज जो भी आप बोलना चाहें वो लिखना शुरू कर देंगे और इस तरीके से इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। तो this should be the structure for this question. यहाँ पर एक एक्स्ट्रा चीज़ आप जो ड्रॉ कर सकते हैं वो है मैप, और मैप में आप दिखा दीजिए कहाँ कहाँ पर हिल एरियाज आ रहे हैं। तो हिल एरियाज बेसिकली आप कहाँ दिखाएंगे, एक तो हिमालयन मेनली है, ठीक है, हिमालयन हो गया, साथ ही साथ में नॉर्थ ईस्ट का इलाका हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा सेंट्रल इंडिया में भी हमारे पास कई सारे हैं, जैसे कि हमारा एक वन सेकेंड, सेंट्रल इंडिया में भी आ जाएंगे, जैसे यहाँ पर भी हमारे पास कई सारे आ जाते हैं, जैसे कि आपका विंध्यंस वगैरह हो गया, विंध्याचल हो गया, या ये सब, ठीक है, सतपुड़ा वगैरह, बहुत सारे हैं, number of things are there, तो वो चीज़ आप लिख सकते हैं। सो इस तरीके से इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा कंप्लीट। क्लियर? कोई डाउट? डाउट होगा तो बगल में देखिए आप लोगों के चैट बॉक्स दिख रही होगी, उस चैट बॉक्स में आप जा करके अपने डाउट को पूछ सकते हैं एंड, uh, वहाँ पर आपके डाउट्स का जो भी सोल्यूशन है वो प्रोवाइड कर दिया जाएगा, ठीक है। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का भी, bring out the geopolitical implications of Doklam dispute in the context of Indo China relation. अब देखिए डोकलाम डिस्प्यूट अगेन उस समय जो होता है वो न्यूज़ में था 2017 में, आपको भी पता होगा, काफ़ी ज़्यादा पॉलिटिक्स हुई थी इसको लेकर के। तो यहाँ पर क्या है कि मेनली जो आपका क्वेश्चन है वो है इंडो चाइना रिलेशन को लेकर के। अब देखिए ये सिंपल क्वेश्चन gs का है, लेकिन इसमें geography आपको लिखनी है, तो आपको दिखाना है जियो पॉलिटिकल सिग्निफिकेंस। अब जियो पॉलिटिकल सिग्निफिकेंस दिखाने का मतलब ये हो जाता है कि आपको बाकी तो आप चीज़ें लिखेंगे ही कि यहाँ पर जो होता है स्ट्रैटेजिक लोकेशन है, ठीक है, स्ट्रैटेजिक लोकेशन है, इंटरनेशनल बॉर्डर आ जाती है, this is international border and tri junction है बेसिकली ये, ट्राई जंक्शन, तो this is very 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 important, ठीक है। थर्ड थिंग हो जाएगा आपका कि ये हमारा चिकन नेक के एरिया में पड़ जाता है, चिकन नेक का area. So again this is very important for the integrity and security of the nation also. तो यहाँ पर आप सिक्योरिटी ऑफ नेशन के बारे में भी आप बात कर सकते हैं, ठीक है। प्लस नॉर्थ ईस्ट की सुरक्षा भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो हमारे लिए काफ़ी रिसोर्सफुल है, तो रिसोर्स को बचाने के लिए रिसोर्स प्रोटेक्शन भी आप कह सकते हैं, ठीक है। तो ये भी चीज़ें हो जाएंगे। अब देखिए ये सब तो चीज़ें आप लोग लिख लेंगे। यहाँ पर जो मेन चीज़ है वो यहाँ पर जो डिस्कस करना है वो है पिवोटल एरिया, ठीक है, पिवोटल एरिया या फिर आप बोल, बोल सकते हैं हॉटलैंड, हॉटलैंड। और ये हॉटलैंड कंसेप्ट किसके द्वारा दिया गया था? मकाइंडर के द्वारा, मकाइंडर। और यही बेसिकली मेन चीज़ है जो आपको इस क्वेश्चन में लिखना होगा ताकि आपका क्वेश्चन एक जनरल से geography optional का क्वेश्चन बन जाए। सिंपल स्ट्रक्चर क्या लिखेंगे यहाँ पर, इंट्रोडक्शन में आप बेसिकली दिखा देंगे इंडो चाइना के बीच में क्या बॉर्डर शेयर होता है। तो border sharing, border sharing between Indo China, ठीक है, इंडो चाइना। साथ में आप एक मैप बना करके दिखा देंगे कि किस तरीके से यहाँ पर चीज़ें चेंज हो रही हैं, मतलब क्या इंटरनेशनल बॉर्डर है बेसिकली इंडो चाइना के बीच में, ठीक है। मेन बॉडी पर आ जाएंगे तो मेन बॉडी पे आप यही जो चीज़ें लिखी गई हैं वो आप लिख देंगे, काम खत्म हो गया, आपका आंसर हो गया, ठीक है। So that is a thing. तो यहाँ पर जो डोकलाम डिस्प्यूट है केवल और केवल एक you can say कि एक आइडिया देने के लिए है कि हमें चिकन नेक के बारे में बात करनी है। जो मेन फोकस आपका होना चाहिए वो होना चाहिए नॉर्थ ईस्ट के इलाके पे। अब यहाँ पर ऐसा नहीं है केवल और केवल डोकलाम लिखेंगे आप, तवांग के भी इशू को बताएंगे, जो माइग्रेंट्स हैं उनके बारे में भी बताएंगे, ठीक है। तो इन सब चीज़ों के बारे में और in fact in fact in fact finger points के बारे में भी आप डिस्कस कर सकते हैं, फिंगर पॉइंट्स, क्योंकि फिंगर पॉइंट्स वगैरह जो है वो जो नॉर्थ वेस्ट वाला इलाका है इंडो चाइना के बीच का, वहाँ पर ये काफ़ी न्यूज़ में इस बार रहे हैं। So ultimately you need to know about it, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा ये सब डिस्कस करना। बाकी तो यहाँ पर जो चीज़ें डिस्कस की गई हैं और जो थ्योरी यूज़ की गई है तो आपको लिखना ही लिखना है। आगे बढ़ें, नेक्स्ट थिंग क्वेश्चन है कि bring out the significance of I R N S S. अब देखिए आ गया स्पेस geography का क्वेश्चन। ट्रांसपोर्ट के अंदर में एक स्पेस geography है और यहाँ पर अगर आप देखेंगे क्वेश्चन देखेंगे तो आपको एक डिस्टर्बेंस हो सकती है कि भाई यहाँ पे लिखें तो लिखें क्या, ये तो प्योरली gs है। सही बात है, देखिए gs है और यहाँ पर gs की ही चीज़ें लिखेंगे, लेकिन यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ है और वो है GIS, Geographic Information System. This is super important topic, Geographic इंफॉर्मेशन सिस्टम, और यही आपकी geography है, ठीक है। अब यहाँ पर आप जब इसका सिग्निफिकेंस लिखने पे आ जाएंगे तो सबसे पहले तो इंट्रोडक्शन में आप बता देंगे I R N S S के बारे में, ठीक है, नाविक के बारे में और गगन के बारे में, ठीक है, and how they are different. मतलब बेसिकली आप I R N S S का जो मेन रोल है उसके बारे में आप बता देंगे, यहाँ पर रोल के बारे में बताएंगे। अब आप इसके बाद बताएंगे जी I S, explain करेंगे आप इसको जी I S के बारे में, what exactly is the meaning of G I S and what is the significance of G I S, क्या ये टेक्नोलॉजी है, क्या टूल है, क्या काम करती है, तो इनके बारे में बेसिकली आप बता देंगे, ठीक है। मतलब आप बता देंगे जियो टैगिंग वाली चीज़ कि किस तरीके से ये काम किया जाता है। So that is the thing. In fact G I S is really a very nice software. Photograph click करेंगे आप, डायरेक्टली टैगिंग हो जाती है, बहुत ही शानदार सा सॉफ्टवेयर है। आगे बात करें, इनफैक्ट दिल्ली का क्या है कि दिल्ली में एक मास्टर ड्रेनेज प्रोग्राम चल रहा था, master drainage, and I was also part of it. So master drainage programme, तो इस uh, पूरे के पूरे ड्रेनेज सिस्टम में इस जी I S की टेक्निक का ही यूज़ किया गया था। काफ़ी अच्छा एग्जाम्पल, मतलब काफ़ी अच्छा एक प्रोजेक्ट था ये, this has been completed, हो गया कंप्लीट। ओके, अब इसके बाद से आप बताएंगे main question, significance, significance of this I R N S S. सारी चीज़ों को बता देंगे, जैसे कि लैंडस्केप के बारे में चेक करना है, व्हीकल को मॉनिटरिंग करनी है, डिजास्टर को मॉनिटर करना होगा, प्लस जो भी टेम्परेचर एंड प्रेशर का डिस्ट्रीब्यूशन है उसको भी चेक करना होगा। तो ये सारी चीज़ें आप I R N S S के सिग्निफिकेंस में जो ऑलरेडी आप लोग gs में पढ़े होंगे वही सब लिख देना होगा। बस यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट चीज़ थी वो जी I S, इसको ही देखना था। क्लियर हो गया। आगे बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, mini steel plants can act as instrument of decentralisation of iron and steel industry in India. Question बहुत ही सिंपल है यहाँ पर। तो देखिए आप यहाँ पर जो आपको ध्यान रखना है कि इंडस्ट्री जो है वो कई टाइप की होती है। एक होती है जिनको बोलते हैं raw material based industry, raw material based, दूसरी होती है जो मार्केट बेस्ड होती है, ठीक है, मार्केट बेस्ड, और एक तीसरी भी आप बोल सकते हैं जो फूट लूज होती हैं। तो फूट लूज के बारे में तो हमें कभी मतलब यहाँ पर लिखना नहीं है, फूट लूज है बेसिकली ये, ठीक है। अब यहाँ पर जब रॉ मटेरियल और मार्केट बेस्ड के बारे में लिखेंगे तो एक मॉडल है जो आपके तुरंत ध्यान में आ रहा होगा, that is the Weber's model. तो आपको वेबर्स मॉडल को इंटीग्रेट करना ही करना होगा। सिंपल एक पैराग्राफ लिख दीजिए या फिर एक फ्लो चार्ट बना दीजिए, आपका काम हो गया। यही आपको एक एक्स्ट्रा चीज़ है जो इस क्वेश्चन में लिखनी है। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये बोल रहा है कि decentralisation of iron and steel industry. Question में जो स्ट्रक्चर होना चाहिए आपका, इंट्रोडक्शन जब आप लिखेंगे तो आप बताएंगे स्टील मतलब आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री के बारे में, ठीक है, आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री। और यहाँ पर आप बताएंगे बेसिकली इसके बैकवर्डनेस, क्यों इंडिया में ये बैकवर्डनेस क्यों है, क्यों दिक्कत में है इंडिया में, ठीक है, इसके बारे में आप स्टार्ट करेंगे। क्यों? क्योंकि आपको एज अ सोल्यूशन लेकर के आना है, तो you will start with the problem. तो यहाँ पर आप प्रॉब्लम के बारे में, बैकवर्डनेस के बारे में बताएंगे, फिर आप एक फ्लो चार्ट बनाएंगे और फ्लो चार्ट में बेसिकली आपको दिखाना है इसमें क्या-क्या प्रॉब्लम्स ये फेस कर रही है। क्लियर हो गया।
प्रॉब्लम को फेस करने के बाद सिंपली आपको ये दिखाना है कि क्या सोल्यूशन है। तो सोल्यूशन में जब आप लिखेंगे तो you will quote obviously multiple solution. उस मल्टीपल सोल्यूशन में एक सोल्यूशन होगा मिनी स्टील प्लांट, ठीक है। अब यहीं पर आप इसको बेसिकली कोट कर देंगे वेबर मॉडल को। वेबर मॉडल, वेबर मॉडल को आप एक्सप्लेन करने पे आ जाएंगे क्या क्या चीज़ें हैं क्या क्या नहीं है। अब देखिए वेबर मॉडल को आपने एक्सप्लेन कर दिया, now you have two dimension, ठीक है। दो तरीके से आप इस चीज़ को आगे लेकर के जा सकते हैं। एक लेकर के जा सकते हैं कि वेबर मॉडल की जो क्रिटिसिज्म है, दिस क्रिटिसिज्म, उस क्रिटिसिज्म के बेसिस पर आप बोल सकते हैं कि इंडिया में आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री काफ़ी बैकवर्ड पोजीशन में चल रही है, ठीक है। और उसके बेसिस पर आप सोल्यूशन लेकर के आ सकते हैं मिनी स्टील प्लांट। दूसरा जो तरीका ये समझ में आ गया, बेसिकली आप मॉडल के थ्रू जा रहे हैं और सोल्यूशन निकाल रहे हैं। दूसरा जो तरीका है वहां पर आप मिनी स्टील प्लांट को लेकर के डिस्कस करेंगे, इसकी खूबियां बताएंगे, इसके जो रिक्वायरमेंट है जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी हो गई, वाटर अवेलेबिलिटी हो गई, मार्केट वगैरह हो गया, क्लाइमेट वगैरह हो गया, है ना, नहीं तो रस्टिंग वगैरह हो जाएगा, दिक्कत हो जाएगी। तो ये सब जो चीज़ें की ज़रूरत होगी वो अल्टीमेटली आप बताते हुए बताएंगे कि वेबर का मॉडल इज इंपॉर्टेंट क्यों, क्योंकि यहाँ पर लेबर फोर्स की अवेलेबिलिटी हो जाएगी, रिसोर्स की अवेलेबिलिटी हो जाएगी, क्लाइमेट की अवेलेबिलिटी हो जाएगी। मतलब बेसिकली जो आइसोकोरिक सरफेस का फंडा होता है वो आप यहाँ पर लेकर के आ जाएंगे। सो दोनों तरीका है, दोनों में से कोई भी आप चूज कर सकते हैं and you can write this question and this is the thing that you need to learn. ये जो यहाँ पर बताया गया है, ये जो तरीके बताए गए हैं, यही आप बेसिकली uh, आपको सीखना है। बाकी तो क्वेश्चन का कंटेंट तो आप कहीं से भी उठा सकते हैं। चलिए खैर आगे बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5 ही, and this is really really very great question for geography. Otherwise question बहुत ही सिंपल है, gs का एक बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन है। कहता है कि GST has differential impact on developed and backward state of economy of country, how and why. अब देखिए आपको पता है कि जो जीएसटी है this is destination based, destination based tax, ठीक है। अब आपको ये पता है कि जो भी यहाँ पर प्रोडक्शन कर रहा होगा, प्रोडक्शन करने वाला जो स्टेट है उसको होने वाला है लॉस, और जहां पर ये जाएगा डेस्टिनेशन है उसको होने वाला है फ़ायदा। तो इससे होगा क्या, जो प्रोड्यूसिंग स्टेट है उनको लॉस हो जाएगा, तो उसके लिए जीएसटी कंपनसेशन की बात कही भी गई है कि 10 साल तक हम प्रोवाइड करेंगे। ऑल the government जो है हाथ खड़े कर चुकी है, हम पैसा वैसा नहीं दे पाएंगे। तो ये तो जो हो गया सो हो गया, वो तो अलग चीज़ है। मेन मुद्दा यहाँ पर यह है कि डेवलप्ड यानी कि और बैकवर्ड स्टेट्स। तो बैकवर्ड का मतलब आप मान के चलिए कि प्रोडक्शन वाले हैं, ठीक है, बैकवर्ड मतलब प्रोडक्शन वाले हैं, और जो डेवलप्ड है वो खरीदने वाले हैं। तो ये हो गया डेवलप्ड स्टेट्स, ठीक है। अब डेवलप्ड स्टेट का मतलब जैसे गुजरात, महाराष्ट्र, केरला, कर्नाटका, ये सब आ जाएंगे, ठीक है, तमिलनाडु वगैरह आ जाएंगे। बैकवर्ड में आ जाएंगे जैसे यूपी हो गया, बिहार हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, उत्तराखंड हो गया, बिहार के साथ में झारखंड हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, राजस्थान हो गया, मतलब वही जो बीमारू स्टेट वाले हैं वो आ जाएंगे यहाँ पर।
ठीक है। अब यहाँ पर मेन क्वेश्चन पे आ जाइए। अब यहाँ पर स्ट्रक्चर भी देखते रहिए क्या क्या है। इंट्रोडक्शन में आप सिंपली बता देंगे जीएसटी क्या है, जीएसटी के डिटेल्स को आपको लिख देना है, ठीक है। लेकिन ये जीएसटी का डिटेल आप इकोनॉमी के लैंग्वेज में नहीं लिखेंगे, ये ध्यान रखिएगा, इकोनॉमी के लैंग्वेज में नहीं, ये जो यहाँ पर बताया गया है सिस्टम ये लिखेंगे, ठीक है, इस तरीके से लिखेंगे, destination based and now backwardness. मतलब आपको कुल मिलाकर के ना एक क्वेश्चन जो है वो आरडीपी की ओर में शिफ्ट करना है। देखिए क्या होता है upsc के पेपर में, अगर पेपर टफ रहेगा तब की बात कर रहा हूँ, पेपर में जो आपके क्वेश्चंस आएंगे उससे आपको लगेगा कि ये जनरल है, लेकिन उस जनरल क्वेश्चन को आपको ढूंढना होगा कि आप किस टॉपिक के साथ में रिलेट कर सकते हैं। यहां पर देखिए आपको हिंट दिया जा रहा है डेवलप्ड एंड बैकवर्ड स्टेट कह के कि आरडीपी की ओर में इस क्वेश्चन को शिफ्ट करिए। अब आरडीपी में आपको दिखाना होगा कि ये डेवलप्ड स्टेट का मतलब क्या होता है, इसकी खूबियां क्या होती हैं, मतलब इसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, ये आप बताएंगे। इसी तरीके से बैकवर्ड स्टेट की खूबियां और उसके जो भी कैरेक्टरिस्टिक्स वगैरह हैं उनको बताएंगे, ठीक है। अब आप बताएंगे कि आखिर में डिफरेंशियल इम्पैक्ट इस जीएसटी के कारण से क्या होगा। तो प्रोडक्शन और ये जो डेस्टिनेशन है इन दोनों के बारे में बेसिकली बताना शुरू कर देंगे। जो प्रोड्यूसिंग स्टेट है वो पूरी तरीके से अपना जो टैक्स कंट्रीब्यूशन है या जो रिवेन्यू जनरेशन है वो नहीं कर पाएंगे, और जो डेस्टिनेशन वाले हैं वो सब बिना कुछ किए धरे ही जो है वो पा जाएंगे सारा सामान। तो ये एक यहाँ पर आप डिफरेंशियल इम्पैक्ट को दिखा सकते हैं, डिफरेंशियल इम्पैक्ट, ठीक है, ओके। नाउ अब इसके बाद से आगे क्या है, हाउ एंड वाई, क्यों, मतलब कैसे और क्यों ये पड़ा है। तो कैसे, हाउ, तो ये तो आप दिखा देंगे कि जीएसटी की किस तरीके से कैलकुलेशन की जाती है, किस तरीके से यहाँ पर सिस्टम लगाया जाता है, तो आप इकोनॉमिक्स में पढ़ रखे होंगे। वाई का सिस्टम आप बताएंगे रीजनल बैकवर्डनेस को लेकर के, रीजनल बैकवर्डनेस। अब यहाँ पर देखिए कुछ कुछ कंसेप्ट्स आप लिखेंगे, जैसे एग्रीकल्चर के बारे में आप लिख देंगे, एग्रीकल्चरल इकोनॉमी, एग्रीकल्चरल बेस्ड, भाई जितने भी स्टेट यहाँ पर लिखे गए हैं सब तो एग्रीकल्चर बेस्ड हैं। और कुछ कुछ इंडस्ट्रियल आउटपुट के बारे में भी बताएंगे, लेकिन इंडस्ट्रियल में भी माइनिंग को लेके चलेंगे। मतलब आपको बस बेसिकली ये दिखाना है प्राइमरी एक्टिविटी, ठीक है। प्राइमरी एक्टिविटी जब आप दिखाएंगे तब जा करके आपका ये जो क्वेश्चन की जो फ्रेमिंग है वो क्लियर हो जाएगी, वो दिख जाएगी। समझ में आ गया क्या चीज़ है? ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्लियर है ना, कोई डाउट नहीं ना है? चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six, interlinking of river. Interlinking of rivers may serve as a major source of assured irrigation, ठीक है, and all weather inland navigation. दो फंडा मिल गया। Comment on the feasibility taking account physical, chemical and ecological implications. तीन चीजें हैं, तीन पॉइंट लिखना है। सबसे पहले आप क्वेश्चन के इंट्रोडक्शन में आप बेसिकली लिखेंगे फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया के बारे में, physiography of India and, and water availability, ठीक है, वाटर अवेलेबिलिटी इसके बारे में आप दिखाएंगे बेसिकली, ठीक है। अब आप यहाँ पर यही चीज़ दिखाएंगे कि इंडिया में कई सारे ऐसे रीजन हैं जहाँ पर फ्लडिंग हो जा रही है और ऑन द सेम टाइम उसी समय दूसरे जो एरियाज हैं और नेबरिंग एरियाज हैं, ऐसा नहीं बहुत दूर दूर के, नेबरिंग एरियाज ऐसे हैं जो वाटर डेफिसिट हैं। सो, इस तरीके की जो दोनों डिजास्टर है, चाहे वो डेफिसिट हो चाहे वो डिजास्टर मतलब फ्लडिंग हो, दोनों को हम सॉल्व कर सकते हैं इंटरलिंकिंग ऑफ रिवर के माध्यम से। तो आप फ्लो, फ्लो को मेंटेन करने के लिए, क्वेश्चन के फ्लो को मेंटेन करने के लिए आप डिजास्टर का यूज़ करेंगे और ये डिजास्टर में बेसिकली आपको दिखाना है फ्लडिंग, और फ्लडिंग के साथ साथ आपको दिखाना है स्केरसिटी, ठीक है, स्केरसिटी। अब आप दिखाएंगे as a format of solution interlinking of rivers, interlinking of rivers. और इस इंटरलिंकिंग ऑफ रिवर में बेसिकली कुछ एग्जांपल का भी नाम लिख देंगे, जैसे केन बेतवा हो गया या फिर जो अभी कृष्णा गोदावरी का किया जा रहा है, तो मतलब इस तरीके से कुछ एग्जांपल्स का नाम लिख देंगे। अब इसके बाद से आ जाएंगे कि इसके इम्प्लीकेशंस क्या-क्या आ रहे हैं। अब देखिए, इंटरलिंकिंग करने के कारण से हमें पता है कि हमारे कंट्री में रिवर्स बहुत सारे हैं और आपको पता है कि इस रिवर को हम लोग अगर इनलैंड नेविगेशन में तब्दील कर देते हैं तो हमारा दो फायदा, एक तो चीप ट्रांसपोर्ट हो जाएगा, तो वन इज चीप ट्रांसपोर्ट, और दूसरा जो है एनर्जी सेव भी हम लोग कर लेंगे, एनर्जी सेविंग, क्योंकि भैया हम एनर्जी जो यूज़ कर रहे हैं वो इम्पोर्टेड है और वो हमारे लिए काफ़ी कॉस्टली अफेयर पड़ता है, तो ये काम हो जाएगा। तो आपने क्या है, एश्योर्ड इरिगेशन को भी दिखा दिया है और इनलैंड नेविगेशन को दिखा दिया है। तो बेसिकली आपका जो टॉपिक है वो एग्रीकल्चर और ट्रांसपोर्ट दोनों तरफ मूव कर रहा है, तो दोनों तरफ आपको लेकर के चलना है। लेकिन क्वेश्चन का मेन क्रक्स ये नहीं है, मेन क्रक्स है नीचे। अब आप आ जाइए इसकी प्रॉपर्टीज को, फिजिकल, फिजिकल फिजिबिलिटी के बारे में बात कर रहे हैं हम लोग, ठीक है, फिजिकल के बारे में बात कर लेंगे आप। सेकंड सोशियो लॉजिक, अच्छा इकोनॉमिक के बारे में है, तो दिस इज इकोनॉमिक के बारे में आ जाएंगे और फिर आ जाएंगे इकोलॉजिकल, ठीक है, इकोलॉजिकल। अब तीनों में ही जो भी आपके कंटेंट है वो सिंपली आपको लिख देना है। दो चार पॉइंट तो सिंपली आप लिख सकते हैं, जैसे कि सबसे पहले फिजिकल में तो आप यही बता देंगे डिजास्टर को लेकर के, और ये disaster basically physiography of India को लेकर के ही बनेगी, फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया को लेकर के, क्योंकि भाई हर जगह पर एक जगह से एक जैसा नहीं है, रॉक स्ट्रेटा हर जगह पर सेम सेम सा नहीं है, कुछ जगह पर हाईलैंड है, कुछ जगहों पर वैली है, कुछ जगहों पर प्लेन एरिया है, तो इनको लेकर के हमें चलना होगा। तो first thing is the disaster वाली चीज़, ठीक है।
दूसरी चीज़ आप लेकर के आ सकते हैं कि ये जो बेसिकली डिजास्टर है this is going to again erode the landscape, और इरोड करने के कारण से फिर से हमारा जो स्लोप डेवलपमेंट थ्योरीज वगैरह हैं उनको आप यहाँ पर लेकर के आ सकते हैं, स्लोप डेवलपमेंट, ठीक है, स्लोप डेवलपमेंट। तो this is again important thing जिसके बेसिस पर आप बोल सकते हैं कि फिजियोग्राफी में क्या-क्या फिजिबिलिटी आ सकती है, क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है। तीसरी चीज़, फर्दर डिजास्टर को और बढ़ाया जा सकता है, तो डिजास्टर प्रोननेस, डिजास्टर प्रोननेस, ठीक है, अर्थक्वेक आने का डर होता है, फ्लडिंग आने का बहुत ज़्यादा खतरा हो जाता है, क्योंकि जो इरोड हो गया वहाँ पर और ज़्यादा दिक्कतें आ सकती हैं, मतलब इस तरीके से चीज़ें हो सकती हैं। आगे अगर बात किया जाए तो ये हो गई यहाँ पर फिजिकल वाली चीज़। इकोनॉमी के सेक्टर में आ जाएंगे तो यहाँ पर देखिए अगेन बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जैसे एग्रीकल्चर को लेकर के आप आगे बढ़ सकते हैं, दूसरा ट्रांसपोर्ट को लेकर के आगे बढ़ सकते हैं। अब यहाँ पर एग्रीकल्चर में भी आप बता देंगे यहाँ पर मल्टीपल थिंग्स आर देयर, जैसे इरिगेशन वगैरह कर देंगे तो यहाँ पर कॉस्ट एक्स्ट्रा नहीं बर्डन करना पड़ेगा, एक्स्ट्रा बर्डन नहीं आएगा किसानों के ऊपर में, पहली चीज़। दूसरा, वाटर अवेलेबिलिटी हो जाने के कारण से जो हमारी सॉइल इंडिया में फैली हुई है वहाँ पर हम लोग अलग-अलग यूज़ कर सकेंगे, अलग-अलग तरीके की फार्मिंग का यूज़ कर सकेंगे, जैसे मराठवाड़ा हो गया, बुंदेलखंड हो गया, इस इलाके में हम लोग ड्राई लैंड फार्मिंग वगैरह भी कर सकते हैं और इसके अलावा कुछ और भी क्रॉप्स वगैरह को हम लोग लगा सकते हैं। तो this will be an important step for, uh, with respect to agriculture. Transport के सेक्टर में आप थोड़ी सी इनलैंड नेविगेशन के बारे में बात कर लेंगे, तो इनलैंड नेविगेशन के बारे में आप बात कर लेंगे। क्लियर हो गया क्या चीज़ है। और लास्ट में हमारे पास इकोलॉजिकल आ जाता है, तो इकोलॉजिकल तो खैर इकोसिस्टम बैलेंस के बारे में आप बात ही कर लेंगे, तो इकोसिस्टम बैलेंस को लेकर के आप आगे बढ़ते आएंगे। तो ये सिंपल कंसेप्ट है, सिंपल चीज़ें हैं और ज़्यादा कुछ खास है नहीं। केवल आपको मेनली जो समझने वाली चीज़ थी वो थी वाटर अवेलेबिलिटी कराना। एक टॉपिक हो गया एग्रीकल्चर, दूसरा टॉपिक हो गया ट्रांसपोर्ट। तो इसको कोशिश करिएगा लिखने की, this is really a good, uh, question. आगे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, religious minority are largely concentrated in border areas of India, discuss its causes and consequence. तो बेसिकली जो आपका क्वेश्चन है वो है रिलीजियस माइनॉरिटी को लेकर के। अब रिलीजियस माइनॉरिटी कौन कौन सी है? बुद्धिस्ट, ठीक है, जैन, ठीक है, इस्लाम मतलब कि मुस्लिम्स, पारसीज। तो मेनली कम्युनिटी जो होती है वो माइनॉरिटी में आती है ये सारी कम्युनिटी, ठीक है। ऑल इंडिया बेसिस पे हम लोग बात कर रहे हैं ऑब्वियसली। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो बुद्धिस्ट कहाँ कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश हो गया, लद्दाख हो गया, या फिर सिक्किम वगैरह का इलाका, अरुणाचल प्रदेश का इलाका। यानी कि अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये वो इलाके हैं जो तिब्बत बॉर्डर के साथ में लगते हैं, तिब्बतन बॉर्डर के साथ में, ठीक है। जैन के इलाके देखेंगे तो जैन तो खैर इंडिया में ही सिर्फ हैं, और इंडिया में तो खैर कुछ खास इनके बॉर्डर एरिया वाला फंडा तो आ नहीं जाएगा। तो यहाँ पर अगर आप लिखना चाहें तो महाराष्ट्र और गुजरात के एरिया में ये ज़्यादा रहते हैं। तीसरे जो है इस्लाम के बारे में बात करेंगे तो इस्लाम वाले लोग क्या हैं, अगेन हालांकि ये तो पूरे इंडिया में फैले हुए हैं, लेकिन केरला में आपको ज़्यादा तादाद मिल जाएगी, हैदराबाद में ज़्यादा तादाद, मतलब कि आंध्र प्रदेश में ज़्यादा तादाद मिल जाएगी। आंध्र प्रदेश तो खैर चला गया, अब तेलंगाना में आ जाएगा। तो मेनली ये रीजन और जम्मू कश्मीर में मिल जाएंगे, ठीक है। इसी तरीके से अगर पारसीज के बारे में बात करेंगे तो पारसीज भी आपको गुजरात और महाराष्ट्र के ही रीजन में मिलेंगे। अब देखिए इनके साथ में आप एक आइडिया ले सकते हैं कि जितने भी, जितने भी इंटरनेशनल बॉर्डर्स हैं, अब जैसे मान लेते हैं कि हमारा suppose this is suppose India, ठीक है, ये मान लेते हैं हमारा इंडिया है, this is our north eastern states, और ये हमारा इधर मान लेते हैं कि ये इस तरीके से बन गया। अब देखिए यहाँ पर ये जितने भी कंट्रीज़ हैं इधर में वो इस्लामिक कंट्रीज़ हैं, these are Islamic countries. और इनफैक्ट इस्लाम से पहले यहाँ पर पारसीज रहते थे, पारसियन कम्युनिटी या फिर जोरास्ट्रियन जिनको बोलते हैं, जोरास्ट्रियन, ठीक है। जोरास्ट्रियन because of इस्लाम के कारण से जोरास्ट्रियंस जो थे वो फ्लड करके इंडिया में आ गए थे। इंडिया में आने का यही एक रास्ता था यहाँ पर, जैसे ये सब इलाका जड्रोशिया वगैरह का इलाका बोला जाता है, इस इलाके से होकर के ये गुजरात में आए थे, गुजरात में और महाराष्ट्र में। तो ये इलाका था जहाँ पर ये आकर के बस गए थे। इनफैक्ट अगर आप लोगों ने हिस्ट्री पढ़ा होगा तो ये वही इलाका है जहाँ से शकाज वगैरह आए थे, शक आए थे, कुशंस भी आए थे, तो ये वही इलाके हैं, उसी तरीके से ये लोग भी आए थे। इनफैक्ट इस्लामिक जो इन्वेडर्स भी थे वो यही रास्ता पकड़ करके आए थे, गजनवी हो गए या फिर मोहम्मद गोरी हो गया, तो ये सब बेसिकली इसी रास्ते से आए थे। अब यहाँ पर आने के बाद में पहले पारसीज आएंगे, पारसीज आकर के यहीं पर आकर के बस गए, तो पहला हो गया। इस्लाम के बारे में आप लोग देख ही सकते हैं कि भाई इधर से ही अगर आ रहे हैं तो ये जो नॉर्थ वेस्टर्न का इलाका होगा, ये पूरा इलाका जो होता है वो बन जाएगा इस्लामिक, ठीक है। पारसियन अगेन पारसीज जो है वो इसी रास्ते से आए थे, इसलिए यहाँ पर भी बन जाएगा। तो पारसी इस्लाम का समझ में आ गया। बुद्धिस्ट कम्युनिटी चूंकि इस्लामिक इन्वेडर्स इंडिया में जब आकर के बस गए थे, मुगल्स बस गए थे, तो उसके कारण से बुद्धिज़्म का काफ़ी ज़्यादा डिक्लाइन हो गया था। डिक्लाइन होने के कारण से ये लोग फ्लैट दूसरे दूसरे इलाके में चले गए थे। और मेनली जाने वाला जो इलाका है साउथ में जा कर के कोई फ़ायदा है नहीं, क्यों? क्योंकि साउथ में तो भाई श्रीलंका है, आइलैंड है, कैसे जाएंगे, दिक्कत वाला काम है। तो ये क्या है, आसपास के कंट्रीज़ में चले गए, जैसे कि हमारा तिब्बत वाला इलाका हो गया, चाइना का इलाका हो गया, म्यांमार का इलाका हो गया, ये और सारे के सारे आप देखेंगे बॉर्डर एरियाज में ही सिचुएटेड हैं। जैन के बारे में, जैन तो खैर इंडियन कम्युनिटी है तो बात ही खत्म हो गई। तो ये इलाका है। अब देखिए ये तो हो गया क्वेश्चन को समझना, क्वेश्चन को समझ गए हैं। कंटेंट भी कुछ हद तक आपने बिल्डअप कर ही लिया होगा, क्योंकि यहाँ पर purely and purely history use होगी। हिस्ट्री से आपको एक चीज़ समझ में आ गई होगी कि हमें पर्सपेक्टिव इन ह्यूमन geography के कंसेप्ट को लेकर के आना होगा। तो पर्सपेक्टिव इन ह्यूमन geography को हम लोग डिस्कस भी करेंगे। अब यहाँ पर देखिए इंट्रोडक्शन के बारे में बात कर लेते हैं। इंट्रो, इंट्रो में बात करेंगे तो यहाँ पर आप बात कर लीजिए किसके बारे में, यहाँ पर आप बात कर सकते हैं विडाल डेला ब्लाश के बारे में, या फिर एक काम करिए एरियल डिफरेंशिएशन जो चीज़ होती है, एरियल डिफरेंशिएशन या फिर ट्राइबल स्प्रेड जो बातें होती हैं उनके बारे में बात कर लीजिए। विडाल के बारे में बात कर लेंगे आप, हार्टशोर्न के बारे में आप बात कर सकते हैं, एलन सेम्पल के बारे में बात कर सकते हैं, हंटिंगटन के बारे में बात कर सकते हैं। तो ये लोग बेसिकली आपका एक बैकग्राउंड बना देंगे कि रिलीजियस माइनॉरिटी किस तरीके से स्प्रेड की है। बाकी मेन बॉडी में आप आ जाएंगे तो मेन बॉडी में यही जितना भी कंटेंट हम लोगों ने यहाँ पर बोल बोल के डिस्कस किया है वो आप लिख लिख करके यहाँ पर आंसर राइटिंग कर देंगे, ठीक है। तो ये आपका काम हो जाएगा यहाँ पर सिस्टम। अब कॉजेज तो आपने बता दिया, कंसीक्वेंस आप बता देंगे कि कंसीक्वेंस क्या है, क्योंकि जो मेन, अ, माइनॉरिटीज़ हैं वो अब सेफ नहीं है, सिक्योर नहीं है, जिसके कारण से क्या होता है कि वो दूसरे दूसरे एरियाज में चले गए थे और in fact they are now regionally, uh, established itself, regionally establish कर लिए, जैसे जैन के लिए, बुद्धिज़्म के लिए, इस्लाम के लिए, पारसीज के लिए आप देख सकते हैं। इनफैक्ट जो पारसीज है उनकी संख्या लगातार गिरते ही जा रही है। तो इन सब चीज़ों के बारे में बेसिकली आप बात करेंगे and that's all, this will be the answer for this question. समझ में आ गया क्या है? geography भी आपको समझ में आ गई और कंटेंट क्या है ये भी लिखना है। क्लियर है ना? आगे बढ़ते हैं। जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है, वन सेकेंड, यस ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what are the, uh, what do you understand by soil pollution and delineate the areas vulnerable to it in India and suggest remedial measures. अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन है सॉइल पोल्यूशन। सॉइल पोल्यूशन किस तरीके से है? सॉइल पोल्यूशन का मतलब है एक तो न्यूट्रिएंट को लेकर के, दूसरा सॉइल फर्टिलिटी को लेकर के, ठीक है, और तीसरा डेजर्टिफिकेशन को लेकर के। डेजर्टिफिकेशन, एक और चीज़ अगर आप लिखना चाहें तो सॉइल इरोजन भी लिख सकते हैं। यही है पूरा का पूरा सॉइल पोल्यूशन। अब देखिए सॉइल पोल्यूशन ऐसे आप समझेंगे तो आपको लगेगा कि यार ये क्या चीज़ है, क्या ना टर्म है, नहीं समझ में आ रहा है। पॉल्यूशन का मतलब क्या चीज़ होती है? पॉल्यूशन का मतलब होता है whatever is the real thing that should not be there. जो सही चीज़ है, जो एक्चुअल नेचुरल चीज़ है वो नहीं होना चाहिए। नेचुरल से ज़्यादा चाहे नेचुरल से कम, दोनों ही एक तरीके से पॉल्यूशन ही होता है। तो न्यूट्रिएंट का इम्बैलेंस हो जाना या फिर फर्टिलिटी का इम्बैलेंस हो जाना, डेजर्टिफिकेशन का इम्बैलेंस हो जाना, इरोजन का इम्बैलेंस हो जाना, बस काम खत्म। इंट्रोडक्शन में आप बेसिकली इसी सब चीज़ों को डिस्कस करेंगे। दिस विल बी इंट्रोडक्शन, ठीक है। न्यूट्रिएंट के लिए आपको पता है कि एन पी के का रेशियो होता है। खराब करने के पीछे रिस्पॉन्सिबल कौन है? फर्टिलाइजर, और उस फर्टिलाइजर में भी यूरिया, ये है आपका कारण। कीप इन माइंड आपको इंडियन पर्सपेक्टिव में लिखना है क्योंकि आप डिस्कस कर रहे हैं Paper2, ठीक है।
फर्टिलिटी के बारे में आ जाएगा। फर्टिलिटी के बारे क्या लिखेंगे आप? Single cropping, monocropping and continuous cropping, मतलब कोई भी फैलो एरिया, फैलो लैंड वगैरह नहीं छोड़ा गया जिसके कारण से यहाँ पर दिक्कत हो गई है। एक तो ये चीज़ फर्टिलिटी खराब होने के पीछे एक ये भी कारण है। तीसरा डेजर्टिफिकेशन। डेजर्टिफिकेशन के पीछे आप लिख सकते हैं कि यहाँ पर जो सॉइल इरोजन हो रही है, एल्कलाइन सॉइल हो जा रही है, alkalinity of soil because of over irrigation and all that, इसके कारण से सॉइल जो है वो धीरे धीरे बैरन होते आ रही है। और फिर वेस्टर्न इफेक्ट ऑफ डेजर्टिफिकेशन तो इंडिया में लगातार आते ही जा रहा है because of the climate change and जो भी ग्लोबल वार्मिंग वगैरह है उसके कारण से दिक्कतें आ रही हैं। और बाकी इरोजन के बारे में तो मुझे लगता है कि आप पूरा का पूरा एक ऐसे ही लिख सकते हैं। सो ये आपने लिख दिया। अब आपको बताना है कि कौन-कौन से एरियाज हैं इंडिया में जो एक्चुअल में इस चीज़ को लेकर के वल्नरेबल हैं। तो आप सिंपली एक मैप बनाइएगा, मैप के साथ साथ आप दिखाएंगे कौन-कौन से एरियाज हैं। तो आप दिखा देंगे जैसे कि पंजाब का एरिया, ईस्टर्न राजस्थान का एरिया, प्लस जो हरियाणा का एरिया है, मतलब बेसिकली जो ग्रीन रिवोल्यूशन वाले एरियाज हैं उनके बारे में आपको दिखा देना है। इसके अलावा गुजरात का एरिया ये भी जो है वो वल्नरेबल हो गया है सॉइल पोल्यूशन को लेकर के। नॉर्थ ईस्ट का जो इलाका है ये भी वल्नरेबल हो गया है, टी की कल्टीवेशन ख़राब होते जा रही है। तो ये बेसिकली एरियाज के बारे में आप दिखा देंगे, ये सीवियरली इम्पैक्टेड है। बाकी यूपी, बिहार, इन सारे एरिया को भी दिखाइएगा, लेकिन उतना ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं है, नॉर्मल नॉर्मल सी चीज़ें चल रही हैं। बाकी पेनिनसुलर इंडिया में आप आ जाएंगे तो ये भी आप दिखा देंगे कि हाँ ठीक है, ये भी कुछ हद तक पॉल्यूट हो गए हैं, यहाँ पर भी दिक्कतें हो गई हैं, ठीक है। एसिड रेन वगैरह भी हो जाता है जिसके कारण से भी दिक्कत है। सॉल्ट पैन के बारे में आप बता सकते हैं, सॉल्ट पैन डेवलपमेंट हो गया है। सेस्क्यू ऑक्साइड के बारे में आप बता सकते हैं। तो ये सब चीज़ें आप लिख देंगे, ठीक है। अब आपको बताना है कि इसके लिए सोल्यूशन क्या हो सकता है, remedial, this is remedial measures. तो बस कुछ नहीं, वही सब चीज़ें, ट्रेडिशनल ऑर्गेनिक फार्मिंग करना, फर्टिलाइज़र की जगह पर जो काउडंग होती है उसको यूज़ करना, ओवर इरिगेशन मत करना, फैलो लैंड वगैरह छोड़ना, तो ये सब जो टेक्निक होती है जो नॉर्मल आप यूज़ करते हैं वही सब चीज़ें यहाँ पर लिखनी है, that's all, ठीक है। यहाँ पर डिस्कस करने का कोई मतलब नहीं है because you have already studied in our videos also, वहाँ पर भी हम लोगों ने काफ़ी डिटेल में इसके बारे में चर्चा कर रखी है, so don't worry about it. Next आगे हमारा क्वेश्चन आता है, integrated development of road and rail network in a complementary framework is prereq for regional development, explain with reference to north east region of India. Question से ही आपको पता चल जा रहा है कि क्वेश्चन है आरडीपी का, रीजनल डेवलपमेंट एंड प्लानिंग, और इस रीजनल डेवलपमेंट एंड प्लानिंग के सॉल्यूशन के रूप में आपको बताना है ट्रांसपोर्ट सेक्टर या transport connectivity. Keep in mind हम लोग बात कर रहे हैं north eastern north eastern states of India के बारे में। इंट्रोडक्शन में आपको क्या लिखना होगा? इंट्रोडक्शन में दो तरीके से इंट्रोडक्शन लिख सकते हैं। एक आप दिखा सकते हैं what is the importance of transport in regional development, एक तो ये आप इंट्रोडक्शन लिख सकते हैं। दूसरा जो इंट्रोडक्शन आप लिख सकते हैं वो लिख सकते हैं कि नॉर्थ ईस्ट का स्टेट में प्रॉब्लम क्या क्या है जिसके बेसिस पर वहां पर रीजनल डिस्पैरिटी या फिर जो बैकवर्डनेस है वो आ रखी है। तो दोनों इंट्रोडक्शन का मतलब समझ में आ गया। एक तरफ आपने regional problems in north east states के बारे में डिस्कस किया है, दूसरा कि ट्रांसपोर्ट लिंक का क्या इंपॉर्टेंस है इन रीजनल डेवलपमेंट। ठीक है, दोनों में से कोई भी एक यूज कर सकते हैं, इधर one of to. Main body में आ जाइए। मेन बॉडी में जब आप आएंगे तो आपको ध्यान रखना है कि आपको नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया के बारे में बात करना है। तो आप एक काम करिए, नॉर्थ ईस्ट की प्रॉब्लम्स को आप डिस्कस कर दीजिए। नॉर्थ ईस्ट की प्रॉब्लम्स को फ्लो चार्ट बनाएंगे ऑब्वियसली। ठीक है, अब यहाँ पर आप दिखा दीजिएगा टोपोग्राफी अलग है, ट्राइबल रीजन रहते हैं, बैकवर्ड लोग हैं, टेक्नोलॉजी नहीं पहुँच पाती है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप नहीं है, कनेक्टिविटी नहीं है, ट्रांसपोर्ट मुश्किल से डेवलप होता है because of the mountainous areas, rail connectivity नहीं पॉसिबल है, रोड केवल बन सकते हैं, तमाम तरीके के हैं, तमाम चीज़ें हैं, जानते हैं आप लोग। आगे अगर देखें तो यहाँ पर मेन चीज़ है कि क्या इसका लिंक बनेगा integrated development of road and rail network. अब देखिए यहाँ पर आप लोगों ने नाम सुना होगा बोगी भील, एक, अ, this railway track बनाया गया है, this is integrated. नीचे क्या है, रेलवे है, this is यहाँ पर ट्रेन जाएगी, ये ट्रेन होगी, और ऊपर में क्या है, इन्होंने ऊपर का जो ब्रिज है उसके ऊपर में इन्होंने रोड बना दिया है। तो इससे क्या है, जनता एकदम टहल टहल के कूद कूद करके जा सकती है। और ये अरुणाचल प्रदेश को कनेक्ट किया गया है, सो that is Assam से ये आ, मतलब अरुणाचल प्रदेश को कनेक्टेड है। ढोला सडिया ब्रिज है, फिर उसके बाद से आगे ये बोगी भील ब्रिज भी बनाया गया है। तो that is again very important. और इसी चीज़ को आपको बेसिकली एग्जाम्पल के रूप में या इसी के इर्द गिर्द आपको घुमा करके पूरा आंसर फ्रेम करना है। समझ में आ गया? तो ज़्यादा कुछ खास है नहीं क्वेश्चन में, बस क्वेश्चन को देख करके आपको थोड़ा सा मे बी डर लग रहा हो, अदरवाइज अगर रीजनल डेवलपमेंट एंड प्लानिंग अगर आपकी ग्रिप में है then you can answer any type of question. क्योंकि इसमें लिंक देखिए क्या होता है, आरडीपी के साथ में खास बात यह है, in fact we are also using this technique to frame the questions in the test series. यहाँ पर भी देखिए वही चीज़ हम लोग यही करते हैं कि आरडीपी में इतना बड़ा वो सेगमेंट है कि वो जियोमॉर्फोलॉजी से भी कनेक्ट हो जाती है, क्लाइमेटोलॉजी से भी हो जाती है, बायोज्योग्राफी से, इन्वायरमेंट से भी हो जाती है, बाकी पॉपुलेशन से भी हो जाती है, सेटलमेंट से भी हो जाती है, ट्रांसपोर्ट से भी हो जाती है। मतलब यहाँ पर एक ऐसा सेगमेंट है जो पूरे geography को कनेक्ट करता है। So this is really very important topic और इस पर कमांड करना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, तो आरडीपी पर आप लोग ज़रा फोकस करिएगा, आरडीपी पर आप लोग काम करिएगा अगर आपका प्रिपेयर नहीं है तो। आगे बात करते हैं, यहाँ पर देखिए salient feature of Sagarmala project, again देखिए एक आरडीपी का ही क्वेश्चन बन गया। And highlight port led development of coastal region of India. Same वही क्वेश्चन है यहाँ पर भी, कोई यहाँ पर एक्स्ट्रा कंटेंट नहीं आएगा। यहाँ पर भी आप इंट्रोडे में बेसिकली आप जो पोर्ट एरियाज हैं या फिर जो कोस्टल एरियाज हैं उनके बारे में आप बताएंगे, ठीक है। कोस्टल एरियाज, इनकी जो भी कैरेक्टरिस्टिक्स है, मैप पे आप लोकेशन दिखा देंगे। That's all, this will be introduction for this question. आगे देखिए, इसमें बताना है आपको कि इस पोर्ट एरिया के प्रॉब्लम्स क्या-क्या आ रहे हैं। तो प्रॉब्लम को लेकर के आपको एक फ्लो चार्ट ड्रॉ कर देना होगा। अब आ जाइए अपने सागरमाला प्रोजेक्ट की ओर में। अब आप बता देंगे सागरमाला प्रोजेक्ट का मतलब क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, and what can be significance for this port led development. बात की तो काम खत्म। तो कुल मिलाकर के यहाँ पर भी रीजनल डेवलपमेंट एंड प्लानिंग का ही क्वेश्चन बनता है। यहाँ पर भी वही कोस्टल एरिया को लेकर के आपको डिस्कस करना होगा। लेकिन एक चीज़ यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, इन्वायरमेंटल एंगल जरूर दीजिएगा आप लोग इस क्वेश्चन में, ठीक है। सो ये हो गया आपका क्वेश्चन। आगे बात करते हैं, नेक्स्ट हमारा आता है justify the inclusion of Meghalaya in peninsular India, discuss its vegetation and soil type. दो पार्ट ऑफ द क्वेश्चन है। पहला पार्ट है फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया से रिलेटेड, फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया, और यहां पर आपको जो ध्यान रखना है वो है शिलोंग प्लेटू के बारे में, शिलोंग प्लेटू। और आपको ये पता होना चाहिए कि जो शिलोंग प्लेटू है, this is basically the extended part of Chota Nagpur plateau. Chota Nagpur plateau का ये एक्सटेंडेड पोर्शन है, ठीक है। बस इसी चीज़ को आपको एक्सप्लेन कर देना है। ज़्यादा दिक्कत हो तो माजिद हुसैन बुक उठा करके पढ़ लीजिएगा, वहां पर आपको पूरा का पूरा आंसर ही मिल जाएगा। दूसरा पार्ट ऑफ द क्वेश्चन है कि जो ये पेनिनसुलर इंडिया का ये जो मेघालय पार्ट है, यहाँ पर वेजिटेशन किस टाइप की होती है, तो बैम्बू के बारे में आपको बेसिकली बताना होगा। और सॉइल टाइप के बारे में बताना है, तो यहाँ पर भी लेटेराइट टाइप की सॉइल पाई जाती है, क्योंकि यहाँ पर रेनफॉल बहुत ही ज़्यादा होती है, ह्यूमस कंटेंट नहीं डेवलप हो पाता है। बस इसके बारे में और इसके बारे में डिस्कस कर दीजिए, बात खत्म, आपका क्वेश्चन खत्म हो गया। क्लियर। आगे बात करते हैं, आप फटाफट देख लेते हैं। अब फटाफट थोड़ा सा हम लोग एस्केलेट करते हैं बिकॉज टाइम भी काफ़ी हो रहा है। तो name the major industrial region of India, कुछ नहीं, जो भी डेडिकेटेड, अ, इंडस्ट्रियल रीजन्स है उनके बारे में आपको बता देना है। तो इंडस्ट्रियल कॉरिडोर्स आप, अ, बेसिकली लिख सकते हैं, इंडस्ट्रियल कॉरिडोर्स, डीएमआईसी वगैरह है ना, डीएमआईसी हो गया या फिर अहमदाबाद, अ, मुंबई हो गया। तो there are I guess 7 corridors, उनके बारे में आपको दिखा देना है। Basis of their identification, discuss the basic problems. तो आप बेसिकली बता देंगे कि यहाँ पर, अ, स्प्रॉल डेवलप हो जा रहा है, स्लम्स वगैरह डेवलप हो जा रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं डेवलप हो पा रही है, कनेक्टिविटी नहीं हो पा रही है, तो ये सब प्रॉब्लम में आ जाएगा, बेसिक प्रॉब्लम में, ठीक है। हाउसिंग इशू है, रिसोर्स नहीं आ पा रहे हैं, ट्रांसपोर्ट में जो है पेट्रोल है, तो ये सब दिक्कतें आप दिखा देंगे, ठीक है।
बाकी मेजर इंडस्ट्रियल रीजन के बारे में आपको पता ही है, क्या-क्या सातों के बारे में आप बता सकते हैं। एंड, uh, इसकी बेसिक आइडेंटिफिकेशन बेसिकली किस किस टाइप की इंडस्ट्रीज यहाँ पर लगाई जा रही हैं वो आपको बताना है। जैसे दिल्ली वगैरह में चले जाएंगे तो वहाँ पर तो लगभग हर टाइप की इंडस्ट्री है, मतलब आईटी इंडस्ट्री ज़्यादा है। मुंबई में आ जाएंगे तो कॉटन बेस्ड इंडस्ट्रीज़ वगैरह के बारे में आ जाएंगे, अहमदाबाद में कॉटन बेस्ड के बारे में आ जाएंगे, ठीक है। तो यही सब चीज़ें आपको दिखानी है, लिखिएगा, प्रॉब्लम होगी तो फिर डिस्कस कर लेंगे हम लोग, लेकिन ये स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है। Again this is a direct question from the Majid Hussain book, ठीक है। आगे बात करते हैं drainage pattern of, uh, peninsular India and result of geological structure and topography. Straight forward question है। वीडियो नंबर वन हम लोग, uh, वीडियो नंबर वन इंडियन geography का जाकर के आप देख लीजिए, आपको पूरा का पूरा कंटेंट मिल जाएगा एज इट इज, या फिर माजिद हुसैन बुक को ही रिफर कर लीजिए। स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, कुछ भी ऐसा कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है जिसको कि हम लोग डिस्कस करें। Last question for today, why has solar energy in India not been developed in desired level in spite of its high potential? ये क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है। अब देखिए इंट्रोडक्शन में आपको बताना है पहले prospects of, prospects of solar energy in India, ठीक है। अब जैसे सोलर एनर्जी के लिए क्या चाहिए भाई, सनलाइट चाहिए। लद्दाख में सीधे सीधे पड़ेगा इसलिए इंपॉर्टेंट है। इनफैक्ट हमारे यहाँ पर हिल एरियाज हैं और हिल एरियाज पर काफ़ी अच्छी सोलर एनर्जी जनरेट की जा सकती है, ठीक है। तो ये आप बेसिकली दिखा देंगे इंट्रोडक्शन में। बॉडी में आ जाएंगे और ये बताएंगे कि सोलर एनर्जी में आखिर में प्रॉब्लम क्या है जिसके कारण से हम लोग नहीं एक्सट्रैक्ट कर पा रहे हैं। सबसे पहली प्रॉब्लम है कि हाईली कॉस्टली, बहुत ज़्यादा महंगा है। दूसरी प्रॉब्लम है इफिशियंसी, इफिशियंसी उतनी नहीं है। तीसरा है एरिया ऑक्यूपाइड, एरिया ऑक्यूपाई नहीं किया जा पा रहा है एरिया, क्योंकि एरिया चाहिए इसको, अच्छा खासा एरिया चाहिए जिसके बेसिस पर ये सब चीज़ें आगे की जा सकती हैं। चौथा behavioral problem, behavioral problem, people are not being, uh, I mean interested to adopt a new technique. तो ये सब चीज़ों को लेकर के आप लिख सकते हैं। बाकी स्ट्रेट फॉरवर्ड ये भी है, इन चारों पॉइंट को अगर आप एक्सप्लेन करेंगे तो you will get the, uh, answer for this question. So this is all for today and we have completed 2017 का पेपर। थोड़ा सा जल्दी जल्दी किए हैं क्योंकि ऑलरेडी आप लोग, uh, अगर आप शुरू से फॉलो किए होंगे तो आपको कंटेंट डेवलपमेंट में अब प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। बाकी अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप, अ, बिल्कुल अपने क्वेश्चंस, अपने डाउट्स को पूछ सकते हैं, आपके डाउट को ले लिया जाएगा और आंसर कर दिया जाएगा। बाकी देखिए एडवांस geography के लिए या फिर टेस्ट सीरीज के लिए वीडियो के एंड में सजेशन भी दी गई है, so you can watch that. And, uh, बाकी अगर कोई प्रॉब्लम हुई तो ईमेल करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then good bye and thank you so much.